हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारी यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, दो वर्षीय बीएड और चार वर्षीय बीए बीएड और बीएससी बीएड के लिए एंट्रेंस एग्ज़ाम जो पीटीटी होता है आज उसके बारे में हम बात करने वाले हैं। पीटीटी एग्ज़ाम जो है आपकी 2023 की वो 21 मई को होने वाली है। उसके एडमिट कार्ड है वो 18 मई को जारी होने वाले हैं। इसके अलावा और क्या अपडेट है पीटीटी एग्ज़ाम को लेकर उसके बारे में इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं। तो वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक देखते रहे। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि इस तरह की अपडेट है वो आपको इस चैनल पे मिलती रहेगी। इसमें दे रखा है देखो, एंट्रेंस एग्जाम परीक्षा 11 से 2 बजे तक होगी। केंद्र गठित 18 मई को जारी होंगे एडमिट कार्ड। अब देखो, आपकी जो एग्जाम की डेट है वो 21 मई को है और आपकी एग्जाम का टाइम है वो 11 बजे से 2 बजे तक रहने वाला है। देखो, पीटीटी राज्य में 5.21 लाख अभ्यर्थी देंगे परीक्षा, चौदह सौ चौरानवे केंद्र गठित परीक्षा 21 मई को। इसमें देखो दे रखा है, राज्य के बीएड कॉलेजों में एडमिशन के लिए 21 मई को होने वाली पीटीटी 2023 परीक्षा के लिए जिलेवार सेंटर का गठन का काम पूरा हो चुका है। राज्य में पंजीकृत बावन पाँच लाख इक्कीस हज़ार पाँच सौ छिहत्तर अभ्यर्थियों के लिए राज्य में चौदह सौ चौरानवे परीक्षा केंद्र गठित किए गए। गोविंद गुरु जनजातीय विश्वविद्यालय बांसवाड़ा ने परीक्षा की तैयारियां शुरू कर दी है। परीक्षा 21 मई को एक पारी में सुबह 11 बजे से 2 बजे तक आयोजित की जाएगी। परीक्षा में शामिल होने वाले अभ्यर्थियों को प्रवेश पत्र निर्धारित तिथि से तीन दिन पहले जारी कर दिए जाएंगे। जयपुर जिले में सर्वाधिक एक सौ छियालीस केंद्र गठित किए गए हैं। जयपुर में पंजीकृत अभ्यर्थियों की संख्या सबसे अधिक सड़सठ हज़ार नौ सौ इकतीस है, जबकि जैसलमेर जिले में पंजीकृत चार हज़ार पाँच सौ चालीस अभ्यर्थियों के लिए सबसे कम सिर्फ सोलह केंद्र गठित किए गए हैं। बीएड दो वर्षीय पाठ्यक्रम में तीन पॉइंट बयालीस लाख और चार वर्षीय BA BEd BSc BEd integrated पाठ्यक्रम में प्रवेश के लिए एक पॉइंट अठहत्तर लाख अभ्यर्थियों ने इस परीक्षा में शामिल होंगे। चार वर्षीय कोर्स के लिए पंजीकृत विद्यार्थियों के लिए परीक्षा राज्य के 502 परीक्षा केंद्रों पर होगी। अब इसके अलावा दे रखा है देखो, इसमें अभ्यर्थी गृह जिले में ही देंगे परीक्षा, मतलब आपकी जो एग्जाम है वो आपके होम डिस्ट्रिक्ट में ही लगने वाली है। अभ्यर्थी अपने गृह जिले में ही परीक्षा दे सके इसकी पूरी व्यवस्था की गई है। पीटीटी परीक्षा में आवेदन करने वाले अभ्यर्थियों को परीक्षा केंद्र गृह जिले में ही आवंटित किए गए हैं। केवल बाड़मेर जिले के कुछ विद्यार्थियों को पास के जिले में सेंटर आवंटित किया गया। बीकानेर में सोलह हज़ार नौ सौ सात अभ्यर्थी बावन केंद्र गठित। पीटीटी 2023 परीक्षा में बीकानेर जिले से सड़सठ हज़ार नौ सौ सात अभ्यर्थियों ने ऑनलाइन आवेदन किया है। इन अभ्यर्थियों के लिए बावन परीक्षा केंद्र गठित किए गए। यहाँ पे देखो सोलह हज़ार नौ सौ सात दे रखा है, यहाँ पे सड़सठ हज़ार नौ सौ सात, थोड़ा सा मिसप्रिंट हुआ है कहीं। इसमें दो वर्षीय बीएड कोर्स के अभ्यर्थियों की संख्या ग्यारह हज़ार नौ सौ छियालीस है, जबकि चार वर्षीय इंटीग्रेटेड पाठ्यक्रम में आवेदन करने वालों वाले अभ्यर्थी चार हज़ार नौ सौ इकसठ के करीब है।
पीटीटी के लिए जिलेवार परीक्षा केंद्र गठित कर दिए गए हैं। अभ्यर्थियों को गृह जिले में ही परीक्षा केंद्र आवंटित किए गए हैं। परीक्षा में शामिल होने वाले अभ्यर्थियों को 18 मई तक प्रवेश पत्र जारी कर दिए जाएंगे। अब देखो, आपकी जो एग्जाम है पीटीटी की वो 21 मई को होने वाली है। इसके अलावा आपके एडमिट कार्ड है वो 18 मई को जारी कर दिए जाएंगे और आपकी जो एग्जाम का टाइम है वो आपने देख ही लिया होगा, 11 बजे से 2 बजे तक रहने वाला है। तो इस तरह की ये अपडेट थी जिसके बारे में हमने पीटीटी एग्जाम को लेकर चर्चा की है। मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।